तो हेलो दोस्तों, my name is Aman Malik and welcome back to another video. और आज मैं बात करने वाला हूं कि why Avid Media Composer is still popular in Hollywood और इन अदर मीडिया industry और इन professional मीडिया industry. जो इज्जत Avid Media Composer की काफ़ी साल पहले थी, वही इज्जत आज भी media composer की है। तो इस वीडियो के जरिए हम जानेंगे कि भैया Avid Media Composer में ऐसी क्या खास बात है, ऐसे इसमें क्या लाल लगे हुए हैं कि सब लोग इसको अभी भी उतना मजबूत सॉफ्टवेयर मानते हैं। तो चलिए आइए इस पर डिस्कशन करते हैं। और ये वीडियो थोड़ा सा लंबा भी हो सकता है, तो प्लीज़ बेयर विद मी। जैसे ही आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे और ख़त्म करेंगे तो आप समझ जाएंगे कि भैया Avid Media Composer इतना मजबूत क्यों और इतना अच्छा सॉफ्टवेयर आज भी क्यों माना जाता है। तो चलिए आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो बात करते हैं Avid's Origin के, भैया इसकी शुरुआत कैसी हुई और इससे पहले क्या था।
First, the film is developed, in much the same way as your films are developed at the chemist. As the top of the clapperboard touches the bottom, the editor makes a mark on the picture.
Editing हमेशा से ही कंप्यूटर पर नहीं होती थी। जब कंप्यूटर का इन्वेंशन नहीं हुआ था उससे पहले भी सिनेमा था और सिनेमा में फिल्म्स बनती थी और एडिटिंग भी होती थी। तो उस वक्त क्या होता था, हमारे पास फ्रेम्स होते थे और उन फ्रेम्स को हमें फिजिकली कट करना पड़ता था और उन फ्रेम्स को कट करना इतना आसान भी नहीं था। मतलब ऐसा नहीं था कि आपने मुंह उठाया और फ्रेम्स को बस काट दिया, ऐसा भी नहीं था। But it's much more complicated. पहले editors को उन टेप्स को डेवलप करना होता था, वो कुछ तो, अ, सॉल्यूशन होता था आयरन फिलिंग और समथिंग, और उससे ये होता था कि जो टेप्स के एजेस पर मैग्नेटिक बैंड्स होते थे वो विजिबल हो जाते थे और विजिबल होने के बाद हम उनको माइक्रोस्कोप से देख सकते थे। और मशीन में ऑडियो और वीडियो की लेयर्स बहुत बहुत दूर होती थी, तो उनको अलग-अलग जगहों पर कट किया जाता था और दोनों को अलग-अलग कट करने के बाद ऑडियो और वीडियो की लेयर्स को दोबारा करेक्ट रिलेशनशिप में दोबारा अलाइन किया जाता था। And the shocking thing is कि ये सब आप कर रहे हो without even seeing the footage. आपको विजुअली कोई फुटेज का विजुअल नहीं मिल रहा है, ये सब आप बिना देखे कर रहे हो और बिना देखे आप कट्स लगा रहे हो। तो अब आप समझ सकते हो ये कितना कॉम्प्लिकेटेड होता होगा उस वक्त। और ये इसलिए होता था क्योंकि जो क्वाड्रुप्लेक्स टेप्स होते थे वो स्टिल फ्रेम्स को होल्ड नहीं कर पाते थे, इसकी वजह से हम उनको देख नहीं पाते थे इन रियल टाइम। और उस वक्त में इन सारी चीजों को एडिट करने के लिए हमारे पास एनालॉग डेक्स होते थे और रील मशीन्स होती थी। बट इन 1987 जब टेक्नोलॉजी थोड़ी सी एडवांस हुई तब मार्केट में आई Avid technology.
And so, in 1987, I set out to build a company that would deliver that new way of editing. We've done it. It's called the Avid One Media Composer.
तो Avid ने उस वक्त एक ऐसा सिस्टम बनाया जो वीडियो फुटेजेस को डिजिटल हार्ड ड्राइव्स में कॉपी कर सकता था in real time without the use of analogue tapes. और उसके ठीक दो साल बाद हमें देखने को मिलता है first version of media composer, जो कि एक computer based non linear video editing software था। अब भैया non linear video editing software क्या होता है और नॉन लीनियर एडिटिंग क्या होती है, ये मैं आपको किसी और वीडियो में अच्छे से समझा दूंगा। और देखते ही देखते ऐसे छह साल गुजर गए और Avid Media Composer film makers की फर्स्ट चॉइस बन गया और सभी फिल्म मेकर्स को Avid से प्यार हो गया और ज्यादातर फिल्में Avid Media Composer पर ही एडिट होने लगी हैं। और इसके साथ साथ Avid Media Composer ने दो एकेडमी अवार्ड जीते और सोलह ग्रैमी अवार्ड जीते for its contribution to the cinema.
Here are the two gentlemen who accepted The Oscar for the concept, system design, and engineering of the Avid Film Composer for motion picture editing, Bill Miller, chairman and CEO, and Bill Warner, founder of Avid.
पर नाइन्टीज़ में और 2000 में इतना रिकग्निशन किसी और दूसरे सॉफ्टवेयर को नहीं मिला था। एंड उस दौर में Avid का पूरा दबदबा था। और इसके बाद मार्केट में दूसरे non linear video editing software भी आ गए, जैसे कि Final Cut Pro, DaVinci Resolve, Adobe Premiere Pro. But आज भी Avid Media Composer का हॉलीवुड में उतना ही दबदबा है जितना पहले था। और आज भी बहुत सारे फिल्म स्कूल्स हैं जो आज भी Avid Media Composer की ही ट्रेनिंग देते हैं। अगर मैं अपने इंडिया की बात करूं तो एफ टी आई आई है, Film and Television Institute of Pune, prestigious college है in terms of film making हमारे इंडिया में, वो भी Avid की ही ट्रेनिंग होती है। मैंने उनके एक प्रोफेसर से बात की थी, वो आज भी Avid की ट्रेनिंग ही देते हैं। और अगर आप न्यूयॉर्क फिल्म अकेडमी की बात करो, वैंकूवर फिल्म स्कूल की बात करो, टोरंटो फिल्म स्कूल की बात करो, और जितने भी फिल्म स्कूल्स हैं मेजर, वो Avid की ट्रेनिंग देते हैं। और इसके साथ साथ जो आज भी बहुत रिनाउंड एडिटर हैं और जो बहुत रिनाउंड फिल्में हैं वो Avid Media Composer पर ही एडिट होती हैं।
It was the first one that spoke to filmmakers and was like designed for filmmaking. And it still remains a very uh, filmmaker-friendly platform for motion pictures. It's robust, it's really stable. Mm-hmm. It allows you to interact with your other departments like sound and visual effects in a way on a level that no other system does. It's not, there's nothing close in terms of that.
जैसे कि जॉन विक 2 के एडिटर इवान शिफ कहते हैं कि फ्लेक्सिबिलिटी पेज ऑफ। देखो, हर non linear video editing software के अपने एडवांटेजेस हैं और अपने डिसएडवांटेजेस हैं, बट एक एडिटर वही टूल या फिर सॉफ्टवेयर यूज करेगा जो उसके लिए बेहतर होगा या मोस्ट इंपॉर्टेंटली उसके लिए फ्लेक्सिबल होगा। और Avid is the best choice. अब Avid बेस्ट चॉइस क्यों है? क्योंकि Avid Media Composer हमें बेसिक फंडामेंटल सिखाता है एडिटिंग के, जो कि बहुत जरूरी है in the field of editing. जैसे कि media composer का टूल सेट जो आपको कीबोर्ड से एडिटिंग करना सिखाता है। बहुत सारे ऐसे एडिटर्स हैं जो माउस की मदद से एडिट करते होंगे और कीबोर्ड को इतना यूज नहीं करते होंगे, बट इट्स अ फैक्ट कि आप सिर्फ कीबोर्ड से बहुत फास्ट एडिटिंग कर सकते हो without the use of mouse. And to know how to edit with keyboard is a great skill to have in the professional media industry. और ये फर्क नहीं पड़ता कि आप कौन सा सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हैं, बट इफ यू नो कि how to edit with keyboard, आपका गेम ऑन है। But majority of the new editor जब वो स्टार्ट करते हैं तो वो प्रीमियर यूज करते हैं, या फिर फाइनल कट प्रो यूज करते हैं, या फिर कोई दूसरा सॉफ्टवेयर यूज करते हैं, तो उन्हें पता नहीं होता, इसलिए वो माउस पे ज्यादा रिलायबल हो जाते हैं और उनको कीबोर्ड के फंक्शन उतने पता नहीं होते। And if I say this in a more layman term, then editing with keyboard means editing with keyboard shortcuts. यहाँ पर ये उनकी गलती कि they just start editing blindly. And जब आप Avid के अलावा कोई दूसरा सॉफ्टवेयर यूज कर रहे होते हो और आप एकदम से Avid पर शिफ्ट होते हो तो आपकी हैबिट नहीं होती है कीबोर्ड से एडिट करने की। और जब आप Avid पर आ रहे हो तो that means you are working in the professional industry. और professional industry में भैया हमारे पास 10-15 मिनट की वीडियो नहीं होती या फिर 10-15 मिनट की फुटेज नहीं होती। We have hundred hundred hours of footage, we have footages in TBs, और जो हमारा कंटेंट होता है उसका रन टाइम होता है वो 2 घंटे 3 घंटे तक होता है। और यहाँ पर भैया जब आप इतने लॉन्ग फॉर्म का कंटेंट एडिट कर रहे हो तो भैया आपका जो वर्क फ्लो है वो इफिशियंट होना ही चाहिए। आपको पता होना चाहिए what you are going to do and what you are gonna do, और आपके पास एक स्पेसिफिक टाइम फ्रेम होगा। आप माउस से एडिट करते करते अपने हाथ में दर्द कर लोगे।
तो अब ये सवाल पैदा होता है कि भैया ऐसा क्या है जो Avid को इतना पॉपुलर और इतना बुलेट प्रूफ बनाता है? Avid को जो इतना मजबूत बनाता है वो है कि how it, and on top of that there is the feature in Avid of bin locking management. ये दूसरे सॉफ्टवेयर्स में भी होता है, बट जितनी अच्छी तरीके से ये आपको Avid में दिया गया है उतनी अच्छी तरीके से आपको ये किसी भी सॉफ्टवेयर में नहीं दिया गया है। और ये इसलिए यूजफुल हो जाता है कि पूरा यूनिट एक साथ उस प्रोजेक्ट पर काम कर सके और सीक्वेंस को शेयर कर सके। और इसके साथ साथ असिस्टेंट editors अपनी सॉर्टिंग कर रहे होते हैं और जो editors होते हैं वो अपनी कटिंग कर रहे होते हैं और ये सब काम एक साथ चल रहा होता है और जो बीच में उनकी नेटवर्किंग है वो बहुत स्मूथ होती है। बट ये आप दूसरे एनालिज में भी कर सकते हो, बट ये उतना एफिशिएंट नहीं है। प्रीमियर वगैरह में उतनी जल्दी कनेक्ट नहीं हो पाता है, कई बार कनेक्टिविटी इशू हो जाता है। But in Avid Media Composer it is very smooth, क्योंकि आप एक लॉन्ग फॉर्म का कंटेंट एडिट कर रहे हो और आपके पास एक स्पेसिफिक डेडलाइन है, तो आप कोई भी एक्सपेरिमेंट का रिस्क नहीं उठा सकते। And most importantly Avid Media Composer larger projects को काफी स्मूथली हैंडल कर लेता है और उसको आप जितना भी बड़ा प्रोजेक्ट हो, like in terms of two hours, three hours, four hours का रन टाइम है किसी प्रोजेक्ट का, तो आप ये लगाओ उसकी जो रॉ फुटेज है वो कितनी होगी। तो इस तरीके के जो हैवी प्रोजेक्ट्स होते हैं उनको वो बहुत अच्छी तरीके से Avid Media Composer हैंडल कर लेता है। और भैया professional film industry में क्या होता है, हमारे पास सारा लॉन्ग फॉर्म का कंटेंट ही आता है। बट अगर आपका फाइनल पीस थर्टी मिनट्स का है और उसकी जो रॉ फुटेज है वो पचास साठ घंटे की है, तो आप प्रीमियर प्रो या फिर कोई भी दूसरा non linear video editing software use कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी। बट यही अगर इससे ज्यादा हो जाता है तो भैया आप Avid ही यूज करो, Avid के अलावा आप कहीं मत जाओ, सिर्फ Avid को ही देखो। अगर आप दूसरा एनएलई सॉफ्टवेयर यूज भी करोगे तो शुरू शुरू में तो सब कुछ अच्छा हो जाएगा, बट जैसे जैसे आप उस एडिट में प्रोग्रेस करोगे, यानी कि आप और कटिंग करोगे और लेयर्स लगाओगे, तो क्या होगा, प्रीमियर में कभी कभी दिक्कत आ जाती है कि अगर आप लॉन्ग फॉर्म का कंटेंट एडिट करो तो वो बाद में प्रोजेक्ट ओपन ही नहीं होता है। अगर लॉन्ग फॉर्म का कंटेंट है, बहुत सारी उसमें रीचेकिंग्स होती हैं, बहुत सारे वो पीक फाइल बनाता है, तो वो बहुत हौच-पौच हो जाता है। बट Avid में इट्स जस्ट ईज, आपने कोई भी कितना भी लंबा प्रोजेक्ट है वो झट से ओपन हो जाता है। तो जुरासिक वर्ल्ड के एडिटर जे आर बताते हैं कि जब उनके पास जुरासिक वर्ल्ड का बीटीएस फुटेज आई तो वो बारह टीबी की थी और लगभग वो सात सौ घंटे का डॉक्यूमेंट्री स्टाइल फुटेज था। डॉक्यूमेंट्री स्टाइल से आप समझ गए होंगे कि ये किस तरीके का फुटेज था और उसको कुछ एक दर्जन editors एडिट कर रहे थे। तो वो बताते हैं कि जो उनका एक्सपीरियंस था वो इतना स्मूथ था कि कुछ पूछो ही मत, बहुत आराम से एडिटिंग हो रही थी, बजाय इसके कि फुटेज सात सौ घंटे की और बारह टीबी की थी। और ये किसी भी एनएलई पे करना थोड़ा मुश्किल है, तो आप कह सकते हो that's the power of Avid. देखो, Premiere is capable of doing task such as mixing, graphic designing, visual effect, sound design etcetera etcetera, but journalist are not specialist. तो देखो, जब भी हम बात कर रहे होते हैं मेजर motion pictures की या फिर professional फिल्म्स की, तो वहां पर हमारे पास एक बंदा नहीं होता है काम करने के लिए, वहां पर हमारे पास हजारों लोग होते हैं काम करने के लिए और सभी लोग हाईली स्पेशलाइज्ड होते हैं। तो असिस्टेंट editors मीडिया को सॉर्ट करते हैं और बेसिक एडिटिंग करते हैं। उसके बाद जो editors होते हैं वो और फर्दर एडिटिंग करते हैं और जो एडिटिंग की टीम होती है वो सिर्फ एक एडिटर नहीं होता उनके पास, तो एक मेन एडिटर होता है और उसके साथ चार पांच उनके और असिस्टेंट editors होते हैं जो डिफरेंट डिफरेंट काम कर रहे होते हैं। और इसके बाद साउंड मिक्सिंग वाला डिपार्टमेंट अलग होता है, विजुअल इफेक्ट्स वाला डिपार्टमेंट अलग होता है, ग्राफिक्स वाला डिपार्टमेंट अलग होता है और कलर ग्रेडिंग वाला डिपार्टमेंट अलग होता है। मतलब ये सारे काम सिर्फ एक बंदा नहीं कर रहा है, हर पर्टिकुलर काम के लिए एक बंदा वहां पर मौजूद है। तो यहाँ पर कहने का मतलब सिंपल सा ये है कि if you are working on a लॉन्गर प्रोजेक्ट और larger project and you are working with a team, then Avid is the best choice और आप कहीं मत जाओ। बट अगर आपका गोल है कि आपको एनिमेशन भी खुद करनी है, कलर ग्रेडिंग भी खुद करनी है, साउंड मिक्सिंग भी खुद करनी है, तो आप भाई कोई भी एनएलई यूज कर सकते हो, कोई भी non linear video editing software use कर सकते हो, जैसे प्रीमियर, डाविंची रिजॉल्व या फिर कोई दूसरा सॉफ्टवेयर। बेसिकली यहाँ कहने का मतलब यही है कि an editor's NLE preference is depend on the goals of the project and the environment they want to work in. देखो, there is no doubt that Adobe Creative Cloud comes with very best apps in the world like Photoshop, Premiere, Audition, After Effects, but Adobe Creative Cloud एक स्विस आर्मी नाइफ की तरह है। एंड अगर आपको सारे टूल्स चाहिए नाइफ के साथ तो भैया अडोब क्रिएटिव क्लाउड आपके लिए बेस्ट है। बट अगर आपको स्विस आर्मी नाइफ में से सिर्फ नाइफ की ही जरूरत है then the knife is similar to Avid, और आपको सिर्फ नाइफ ही चाहिए, सिर्फ आपको कटिंग ही करनी है, तो Avid का फोकस कटिंग और टीम वर्क पर ही है। And Avid's focus on cutting and team work are what contribute to its continued premise in Hollywood. हाँ, ये भी सही है कि बहुत सारी फिल्म फाइनल कट प्रो और डाविंची रिजॉल्व पर एडिट हुई हैं, but in the end if your goal is to work in the mainstream, मतलब अगर आपका यही गोल है कि आपको मेन स्ट्रीम मीडिया में काम करना है, like you want to work in professional films और मीडिया industry, तो it's still in your best interest to learn the current tool of interest. और करंट टूल ऑफ इंटरेस्ट क्या है? Avid media composer. तो आई होप आपकी जितनी भी कंफ्यूजन थी Avid Media Composer से वो आज दूर हो गई होगी, और आज भी हॉलीवुड में या फिर मेन स्ट्रीम मीडिया में Avid Media Composer का इतना दबदबा क्यों है वो भी आप समझ गए होंगे। And I am really very sorry अगर ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई, बट I am sure आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। और मैं ये वीडियो बहुत वक्त से बनाने की सोच रहा था और मैं आपको Avid के ओरिजिन से लेकर और आज भी Avid इतना पॉपुलर क्यों ये सारी चीजें समझाना चाहता था। एंड आई होप कि मैंने वो सारी चीजें आपको समझा दी हैं। तो यार बस इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy, stay safe and Aman.